Welcome to our new video aspirants. आज हमारा टॉपिक नंबर थर्ड है जिसमें हम Basic Arithmetic, Algebra, Geometry जो भी इसमें टॉपिक्स आते हैं जिसमें हमें क्वेश्चन सॉल्व किस तरह करना है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले Arithmetic एसेंशियल्स। Arithmetic एसेंशियल्स में सबसे पहले आपको जो चीज़ें मतलब प्रैक्टिस में होनी चाहिए जिसमें नंबर्स, इंटीजर्स, Decimals, फ्रैक्शन जैसी चीज़ें हैं वो आपको प्रैक्टिस में होनी चाहिए जो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प करेंगे। इसके बाद ऑपरेशंस में सब्ट्रैक्शन, एडिशन जो है वो बिल्कुल ही बेसिक में आता है, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। फिर आता है ऑर्डर ऑफ ऑपरेशंस। ऑपरेशंस के ऑर्डर्स में से जिसमें है पैरेंथेसिस, Exponents, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन जो है ये बेसिक है, वो आपको आना चाहिए। और फिर है फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट, और फिर जो एडिश मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न में आपको ये रूल याद रखना है कि आपको लेफ़्ट टू राइट चलना है और एडिशन में आपको जो है वो भी लेफ़्ट टू राइट ही चलना है, ठीक है। एवरेज के प्रॉब्लम्स में आपने क्या रिमाइंड करना है जिसमें आपको फॉर एग्जांपल आपको एवरेज का क्वेश्चन आता है तो आपकी सारी वैल्यूज़ जो हैं उनको हम डिवाइड करेंगे, फिर जो उसके सारी वैल्यूज़ जो होंगी फॉर एग्जांपल तीन वैल्यूज़ हैं तो आप थ्री से डिवाइड करेंगे, फोर वैल्यूज़ है तो आप फोर से डिवाइड करेंगे, तो इस इस तरह आपकी एवरेज जो है वो निकल निकलेगी क्वेश्चन में। Ratios और रेट्स जो हैं वो प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप्स होते हैं क्वांटिटीज़ के दरमियान। कोई भी आपकी क्वांटिटी होगी दी जाएगी, उसके जो प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप्स हैं वो आपकी आ, मतलब आप आपस में जो है वो प्रोपोर्शनल होंगी रिलेशनशिप्स में। फिर परसेंटेज जो है वो आपको हंड्रेड के थ्रू हंड्रेड के डिवीज़न में आपको निकालनी होगी। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी वैल्यू दी गई है उसको आपने सबसे पहले ऑब्टेन को मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से और फिर आपको डिवाइड करना है टोटल वैल्यू से, तो आपकी परसेंटेज जो है वो ऐसे निकलेगी, ठीक है। फिर आता है अलजेब्रिक एडवेंचर्स। अलजेब्रिक एडवेंचर्स में आ, कुछ मैंने पॉइंट्स निकाले इसमें सबसे पहले वेरिएबल्स आते हैं। वेरिएबल्स में आपको कोई भी अननोन वेरिएबल्स मिलेंगे जिसमें X Y Z A B C कुछ भी आ सकता है, तो वो हमें वेरिएबल्स कहलाते हैं, ठीक है। एक्सप्रेशंस में आपको सबसे पहले combinations of numbers, variables and operations दिए जाएंगे। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी एक्सप्रेशन दी गई जिसमें X square plus two A B plus B square plus four A C कोई भी एक्सप्रेशन दी गई है, ठीक है। ये अलजेब्रिक चीज़ों में आती हैं जो आपको याद रखना है कि Algebra हमारी कौन सी होती है और हमारी Arithmetic कौन सी होती है और हमारी Geometry कौन सी होती है। तो बच्चे जो हैं इन चीज़ों में भी कभी कभार कंफ्यूज होते हैं।
फिर आती है आपकी इक्वेशंस। अल्जेब्रिक में आपकी इक्वेशंस भी आती हैं जिसमें आपको स्टेटमेंट दी जाती है इक्वालिटी की बेस पर। फॉर एग्जांपल कोई भी एक्सप्रेशन है वो इज़ इक्वल टू ज़ीरो है या फिर इज़ इक्वल टू किसी भी वैल्यू के है। Solving equations, finding the values of variables that make the equation true. जिस तरह से कभी कभार हमारे पास क्वेश्चंस आते हैं, सारी इक्वेशन दी होती है, फिर हमें कहा जाता है कि ये वैल्यू जो है वो सही है या नहीं है। फिर हम क्या करते हैं, लेफ़्ट साइड <clears throat> जो हमारे पास गिवन होती है हम उसको राइट साइड से प्रूफ करते हैं, या कभी कभार हम राइट साइड को लेते हैं और लेफ़्ट साइड को प्रूफ करने के लिए। तो ऐसे जो क्वेश्चंस हैं वो हमारे अलजेब्रा एडवेंचर्स में आते हैं, मतलब अलजेब्रा एक्सप्रेशंस वगैरह, ठीक है। फिर हमारे पास कुछ सिंबल्स होते हैं जिसमें plus, minus, multiplication, division, exponents, power, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी Algebra में यूज़ होती हैं और मैथ्स में भी यूज़ होती हैं, लेकिन ये इन चीज़ों में भी आती हैं, ठीक है। राउंडिंग ऑफ नंबर्स जो है वो भी हमारे अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस में आता है या एडवेंचर्स में आता है, जिसमें हमें Decimals नंबर्स मिलते हैं, जिसमें हमें राउंड ऑफ करके फॉर एग्जांपल कुछ नंबर्स होते हैं जिनमें हमें एडिशन करनी होती है और कभी कभार हमें एडिशन नहीं करनी होती। तो ये क्वेश्चंस पे डिपेंड करता है, ये, ये सारी चीज़ें आएंगे क्वेश्चंस तो हम उनको हल करेंगे, ठीक है। ज्योमेट्रिक एक्सप्लोरेशंस, Arithmetic हमने देख लिया, अल्जेब्रिक देख लिया, अब ज्योमेट्रिक। ज्योमेट्रिक में सबसे पहले आपको पॉइंट्स, Lines और प्लेन्स दिए जाते हैं कि आपको इनके बिल्डिंग ब्लॉक्स जो हैं वो चेक करने होते हैं Geometry से। फॉर एग्जांपल आपको कंपास से उसका चेक करना होता है सर्कल का आर्क, या फिर आपको इस जो ज्योमेट्रिक चीज़ें होती हैं उनसे हमें मेजर करना होता है। शेप्स हमें दिए जाते हैं जिसमें two dimensional shapes, circles, squares, triangles होते हैं, और इसके अलावा थ्री डायमेंशनल फिगर्स भी दिए जाते हैं हमें जिसमें स्फीयर्स, क्यूब्स और कॉन्स होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस जो आते हैं वो हमारे Geometry के क्वेश्चन देते हैं। फिर है angles, measurement of rotations between two lines, degrees and radians. जब हमें डिग्रीज या रेड पर्टिकुलर जो होता है वो हमें रेडियंस दिया जाता है जो हमें फाइंड आउट करना होता है। फिर है Triangles में हमें क्या क्वेश्चंस मिलते हैं जिसमें हमें थ्री साइड शेप्स दिया जाता है, जिसमें स्केलन, आइसोसेलेस, इक्विलेटरल, या कभी कभार हमें ऐसे पूछे जाते हैं कि ये ट्राइंगल कौन से हैं, या कभी कभार हमें कहा जाता है कि हम उनको ड्रॉ करें, ठीक है। फिर आता है हमें सेट्स दिए जाते हैं कि फॉर एग्जांपल यूनिवर्सल सेट दिया जाता है, और या फिर हमें आ, आ, मालूम करना होता है ये जो इंटरसेक्शन कैसे होगा, ये सारा जो है वो सॉल्व पे डिपेंड, सॉल्यूशन पे डिपेंड करता है, ठीक है। रिमाइंडर्स, रिमाइंडर्स हमें दिए जाते हैं जिसमें numbers left over after division जो है वो रिजॉल्व करना होता है। फिर आता है पुटिंग it all together, हम सारी चीज़ों को देख लेते हैं रिवाइज करके। Connections, arithmetic forms of the foundation algebra provides tools for manipulation and geometry deals with special relationships.
सारी जो Arithmetic Algebra या Geometry हैं वो सारे हमें एक रिलेशनशिप्स है दोनों तीनों के दरमियान, जिसमें क्वेश्चंस एक्सप्रेशंस जो हैं वो हमें सारा मैथ्स पे आ, वो है कनेक्शंस है मतलब इनके दरमियान। फिर है रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस में हम कैसे यूज़ करते हैं इनमें। Maths concept of use on various fields like finance, engineering, physics और एवरीडे लाइफ में यूज़ होती हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग में apply mathematical knowledge to solve problems, ठीक है। ये सिर्फ ऐसे ही आपको समझाने के लिए, अगर हम सबको मिक्सअप करें तो हमें कैसे समझ आएगा, ये हमने अलग अलग करके समझाया और ये सब इनमें सारा कनेक्शन है, रियल वर्ल्ड लाइफ में कैसे इस्तेमाल होते हैं और प्रॉब्लम रिजॉल्विंग में, ठीक है। फिर है finding the fair share averages. Averages कैसे फाइंड करते हैं, हमें नंबर्स सबसे पहले दिए जाते हैं इंटीजर्स में, डेसिमल में और फ्रैक्शन में, ठीक है। फ्रैक्शन जो होता है वो अपॉन वाला है, उसको हम फ्रैक्शन कहते हैं। एवरेज जो है हमें सबसे पहले the sum of values divide by the numbers of values, जो मैंने पहले भी बताया, it's like a sharing things equally. सबसे पहले फॉर एग्जांपल तीन नंबर्स हमें दिए गए हैं, टेन, ट्वेल्व और फोर्टीन, ठीक है। हमें इनका एवरेज निकालना है तो आपने इन सबको प्लस करना है। प्लस करने का मतलब इनका सम करने के बाद हम जो है जितने नंबर्स हैं फॉर एग्जांपल टेन, ट्वेल्व और फोर्टीन, तो इन सबको हम थ्री से डिवाइड करना है। फिर जो है हमारे पास आंसर जो आएगा वो ट्वेल्व आएगा। तो हमें जो क्वेश्चन पूछा गया है कि इसकी एज जो है तीन फ्रेंड्स की वो कितनी होगी, वो ट्वेल्व होगी, ठीक है। Comparing apples to oranges, ratio and rates. Ratio और रेट्स हम कैसे मालूम करेंगे? Comparison between two quantities often writing as a A ratio B. ये जो साइन है टू कॉलम्स की, सॉरी कॉलम वाली, आ, वो है <clears throat> रेशियो की साइन जो हमें क्वेश्चन में दी जाती है, हमें पत, ये इनसे पहचानना होता है। एग्जाम्पल है three apples to two orange, कि हमें ये रेशियो निकालना है ए रेशियो बी, ये कंपैरिजन किया गया है तो ये एग्जाम्पल है कि तीन और टू ऑरेंजेस हैं तो थ्री रेशियो बी का हम ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। रेट अगर निकालना हो इनका, ratios that expresses challenges over time और distance often written as unit per per unit, ठीक है। तो रेट्स जब हमें ढूंढने होते हैं या मालूम करने होते हैं फिर हम ये स्लैश वाली साइन लगाते हैं पर यूनिट वाली, ठीक है, जिसमें हमें for example fifteen kilometre per hour वाले क्वेश्चंस दिए जाते हैं। एग्जांपल्स देख लेते हैं। A recipe uses two cups of flour to one cup of sugar. The ratio of the flour to sugar is two ratio one. A car travels two kilometre in four hours, तो the speed of fifty kilometre per hour. मतलब ये सिर्फ आपको साइंस और दिखाया गया है कि कैसे आपको उनमें फ़र्क करना है, पहचानना है। Making senses of percentage a whole dividend. Percentage कैसे होगा? Parts per hundred often written with a symbol. ये सिंबल जो है वो परसेंटेज का सिंबल है।
Finding percentages multiply by hundred example जो है वो फिफ्टी परसेंटेज हमें निकालना है तो हमने फिफ्टी को मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से तो हमारी परसेंटेज निकलेगी fifty. Calculating parts from percentage for example हमें पार्ट्स कैलकुलेट करना है तो डिवाइड बाय हंड्रेड जैसे एग्जांपल है ट्वेंटी फाइव परसेंटेज निकालना है फोर्टी का तो हम क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव को सबसे पहले डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, फिर मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी से, फिर हमारा जो आंसर आएगा वो टेन होगा, ठीक है। फिर है हमारा example a student gets eighty percentage on a test ऐसे भी हमारे पास कभी कभार क्वेश्चन आते हैं। This means they score eighty out of hundred points. फिर आए turning and tilting Angles in triangles and beyond. तो हम Angles और Triangles देख लेते हैं, वो हमें कैसे फाइंड आउट करने होते हैं। Angles जो हैं वो डिग्री के इस छोटे से साइन से हम रिकॉग्नाइज करेंगे। They represent the amount of turn between two lines. फिर आता है हमारे triangles three side shapes with different types, जिसमें हमें स्केलन, आइसोसेलेस और इक्विलेटरल ट्राइंगल दिए जाते हैं, हमें मालूम करने होते हैं। फिर angles type in triangles, acute angle होता है जो नाइन्टी परसेंट के लेस देन होता है और ऑब्ट्यूज जो है वो नाइन्टी परसेंट के मोर देन एंगल को कहते हैं। और राइट एंगल ट्राइंगल जो है वो नाइन्टी परसेंट नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। Example, identify the angles in a triangle. Look for the right angles, equal uh, slide uh, sides for isosceles triangles और all equal sides for equilateral triangles. तो ये चीज़ें जो हैं वो याद करने की। फिर है putting the pieces together, sets, remainders, equations and symbols. ये सारे जो हैं वो हम इसमें हम देखते हैं सेट्स, रिमाइंडर्स और इक्वेशंस, सिंबल्स और एग्जांपल्स। ये थोड़ा सा हम रीड आउट कर रहे हैं इसमें ताकि सिर्फ समझ में आ जाएं चीज़ें। Collection of distinct elements often enclose in curly bracket. Sets जो हैं वो कर्ली ब्रैकेट जिनका साइन है। रिमाइंडर्स का साइन जो है वो numbers left over after division. Thirteen divided by five leaves a remainder of three. और फिर इक्वेशंस का रिमाइंडर क्या है हमारे पास, उसके हमारे पास सिंबल्स होते हैं, एक कोई भी एक्सप्रेशन दी जाती है और फिर हमें ये सिंबल्स दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल कोई इक्वेशन जो है वो एडिशन की होती है, सब्ट्रैक्शन की, मल्टीप्लिकेशन की, डिवीजन की, और जो बाज़ औक़ात जो है वो इक्वल टू भी एक्सप्रेशन होती है किसी चीज़ के, ठीक है। फिर है हमारी सिंबल्स, सिंबल्स हमें दिए जाते हैं, shortcuts for operation and concepts. जिस तरह से पाई जो है वो हमारा एक सिंबल है जो किसी वैल्यू के बराबर होता है, nine point one two I think, ठीक है। और ट्वेंटी टू अपॉन सेवन भी इसकी वैल्यू होती है। For the ratio of a circle circumference to its diameter, तो ये Geometry में भी हमें यूज़ होता है। For example solving a simple equation like, for example कोई भी हमारे पास कोई इक्वेशन आ गई जिसमें two x plus three is equal to seven, के बराबर इक्वेशन है। फिर आता है subtract three from both sides and then divide both sides by two to find find x is equal to two. तो ये सारी जो है सबसे पहले हम थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे बोथ साइड्स पे, फॉर एग्जांपल सेवन के सेवन से भी माइनस करेंगे और टू एक्स प्लस थ्री से भी हम थ्री माइनस करेंगे, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, बोथ साइड्स पे हम टू से मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड करेंगे। फिर हमारी जो एक्सप्रेशन होगी फिर हम इसको क्या करेंगे, x is equal to two, x जो है वो टू के बराबर रख के इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। That's all. ये हमारी सारी जो थी हमने ओवरऑल ओवरव्यू दिया आपको। इसमें से अगर आपको कोई क्वेश्चन हो या फिर आपको कोई क्वेश्चन सॉल्व करवाना है तो ये आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें। If you like our video then like, share and subscribe our channel.